नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ई विद्या चैनल नंबर चार पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। क्लास फोर्थ के स्टूडेंट्स के लिए ईवीएस सब्जेक्ट के अंतर्गत हम आज के सेशन में बात करने जा रहे हैं। एक बहुत ही प्रासंगिक सब्जेक्ट है, कह सकते हैं कि ऐसा सब्जेक्ट जो हम सभी के साथ जुड़ा हुआ है और ये सब्जेक्ट है, ये टॉपिक है Changing Families, यानी परिवारों में बदलाव कैसा होता है, किस तरह से परिवार बदलते हैं, इसके बारे में जानेंगे और किस तरह के बदलाव की बात यहाँ पर की जा रही है ये भी आप जानेंगे। और आज का सत्र पढ़ाने के लिए, आज के सत्र के अंतर्गत इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे आज के एक्सपर्ट जुड़ चुके हैं। आप सभी से उनका परिचय कराते हैं। हमारे साथ हैं अंजलिना लुगुन मैम। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद देवेंद्र जी।
मैम हेडमिस्ट्रेस हैं केंद्रीय विद्यालय पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय बीएसएम छावला कैंप न्यू दिल्ली में, और आप सभी के साथ आज के पाठ को शेयर करेंगी और आपके मन में कुछ जो प्रश्न होंगे उनको भी एड्रेस करेंगी। तो प्रश्नों का उत्तर कैसे देंगी, प्रश्न आप लिखेंगे कहाँ पर, इसको मैं आपको बता दूं। आप ये कार्यक्रम NCERT eVidya के सारे कार्यक्रम NCERT official पर भी लाइव टेलीकास्ट होते हैं। तो लाइव आप देख रहे हैं अगर आप यूट्यूब पर NCERT official पर, तो चैट बॉक्स में लाइव सेशन के दौरान लिखिए या फिर आप फ़ोन नंबर के जरिए आप अपनी बात हम तक पहुंचाइए। फ़ोन नंबर है double eight double zero double four zero double five nine और ईमेल एड्रेस भी आप नोट कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस है D T H dot class four at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से आप हमारी एक्सपर्ट से अपने मन में कुछ सवाल उठें तो ज़रूर पूछिए। और बच्चों, परिवार के बारे में आप क्या सोचते हैं, परिवार में बदलाव कैसा होता है, आप, आप अपने सिबलिंग्स यानी भाई बहन के जब उनके बर्थ के समय आपकी भावनाएं किस तरह की होती हैं, और जब आप अकेले होते हैं तब किस तरह से आपकी सोच होती है, जब आप के पापा मम्मी अपने ट्रांसफ़र की वजह से किसी एक जगह को, एक शहर को छोड़कर दूसरे शहर में जाते हैं तब आपकी सोच किस तरह की होती है, ये सब कुछ हम समझेंगे आज के सत्र के माध्यम से। तो मैम क्या बताने वाली हैं, कुछ तो हिंट मैंने दे दिया है, बाकी थोड़ा सा बैकग्राउंड आप बताइए प्रोग्राम की।
बिल्कुल सर। अ, नमस्कार प्यारे बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग खुश हैं और स्वस्थ हैं। तो आज हम ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड से chapter number nine Changing Families इसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले फैमिली क्या है आप ये जान लें। तो हम ये जान लें कि फैमिली एक परिवार जहां हम साथ मिलकर के एक साथ रहते हैं और जिनके साथ हमारा खून का रिश्ता यानी कि ब्लड रिलेशन होता है और हम एक दूसरे का ध्यान रखते हैं और खूब खुशी से रहते हैं, वो एक परिवार है, वो एक फैमिली है। और आपने क्लास थ्री में भी ये पढ़ा होगा कि फैमिली हमारी कितनी प्रकार की होती हैं? We have two types of family. One is nuclear family and another is joint family. तो न्यूक्लियर फैमिली में जिसमें father, mother and their children ये होते हैं, और जॉइंट फैमिली में हमारे, आ, जो बड़ी फैमिली होती है उसमें ग्रैंड पेरेंट्स, अंकल, आंट्स और कजिन्स होते हैं। तो आज हम सीखने वाले हैं कि फैमिली में क्या चेंजेस आते हैं, परिवार में कैसे बदलाव होता है। तो इसके कुछ रीजंस हैं। फैमिली में जो बदलाव आते हैं उसमें है पहला कि या तो घर में मैरिज हो, या किसी का बर्थ हो, या किसी का प्रमोशन हुआ हो और दूसरे शहर में वो जा रहा हो, तब चेंजेस होते हैं। तो इसको जानने के लिए सबसे पहले हम सुनेंगे निम्मी से। आज हम निम्मी की फैमिली को पहले देखेंगे। तो आपके सामने ये निम्मी आई हैं आपसे मिलने के लिए। ये है निम्मी। प्यारे बच्चों, ये निम्मी है। तो आओ जानें कि निम्मी की फैमिली में क्या हो रहा है। तो आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ दो पिक्चर दी गई हैं। तो पहली पिक्चर में आप देख रहे हैं कि निम्मी की फैमिली में एक्साइटमेंट है, लेकिन रीज़न क्या है। पहली पिक्चर में फादर हैं, ग्रैंड मदर हैं और निम्मी हैं जो हॉस्पिटल जा रहे हैं। और दूसरी पिक्चर में आप देख रहे हैं कि फादर हैं, ग्रैंड मदर हैं, निम्मी हैं और मदर के साथ एक छोटी सी बेबी है जो न्यू बॉर्न हुई है। तो इसका मतलब है कि निम्मी की छोटी सिस्टर फैमिली में आई है। अब आप देखेंगे थर्ड पिक्चर में फादर, ग्रैंडमदर और मदर अपनी छोटी सिस्टर को लेकर के हॉस्पिटल से आ रहे हैं। और अब वो फोर्थ पिक्चर में आप देखते हैं वो घर पहुँचे हैं और घर में निम्मी और उसके अंकल उनका वेलकम कर रहे हैं, उनका स्वागत कर रहे हैं। तो अब इस पिक्चर में हम देखते हैं कि father, mother, grandmother, uncle, Nimmi और छोटी सिस्टर इसमें हैं। तो बच्चों, क्या आपको पता चल रहा है कि इनकी फैमिली में क्या बदलाव आए हैं, इनके परिवार में क्या बदलाव आया है? तो पहला रीज़न है कि इनके फैमिली में एक नए बच्चे का जन्म हुआ है, जिससे कि उस घर में खुशहाली आ चुकी है। So just see, uh, the picture and give the answer of given question. Who were the members of Nimmi's family before the arrival Of her baby sister. So as we have observed, there is grandmother, father, mother, uncle and Nimmi. There were five members were the family members before the arrival of her baby sister. Now this question is for you. You all have to find out, or you can just write down in the chat box how many members are there in Nimmi's family now. So क्या चेंजेस, क्या परिवर्तन उस परिवार में आए हैं, इसका आंसर आपको देना है। सो, इससे पहले आप सोचते होंगे कि निम्मी क्या करती होगी। निम्मी अपनी छोटी बहन के आने से पहले पूरा दिन स्कूल में जाती थी, फिर स्कूल से आकर के जब घर में आती है तो अपना ड्रेस चेंज करके फ्रेश होकर के खाना खा के होमवर्क करती है, खेलने के लिए जाती है और फिर शाम को पढ़ने बैठती है, फिर डिनर करके सो जाती है। लेकिन अब क्या बदलाव आया है? बदलाव ये आया है कि निम्मी की छोटी बहन आई है तो वो पूरा समय अपनी छोटी सिस्टर के साथ बिताना चाहती है और उससे बहुत तरह से खेलना चाहती है, उसको हग करना चाहती है, उसके साथ कडल करना चाहती है। तो आप इसको ध्यान से देखेंगे। अब आपको ये सोचना है, अगर आपके परिवार में या किसी रिश्तेदार में कोई नया बेबी आया है, नया बच्चे का जन्म हुआ है, तो सबका डेली रूटीन कैसे चेंज हुआ है। तो क्या फादर, ग्रैंडमदर या अंकल, इन सबके भी डेली रूटीन में चेंज हुआ है कि नहीं, ये आपको ध्यान से फाइंड आउट करना है। अब आप देखेंगे कि अगर आपने अपनी फैमिली में देखा है कि कुछ छोटे बच्चे का जन्म हुआ है, तो उस छोटे बच्चे को देख करके ये जो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चंस आ रहे हैं, you can ask them, when was the baby born, is the baby a boy or a girl, how are you related to him or her, where was the baby born, और who does the baby look like, what is the colour of his or her hair, what is the colour of his or her eyes, does the baby have any teeth, what do we feed the baby with. अगर आपके फैमिली में बेबी का बर्थ हुआ है तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि एक बर्थ सर्टिफिकेट है। सो, इस बर्थ सर्टिफिकेट के माध्यम से हम ये सीखेंगे कि इसको पढ़ते कैसे हैं। अब यहाँ आप ध्यान से देखेंगे बच्चे, सबसे पहले ये जो बर्थ सर्टिफिकेट है हमें साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से मिला है, जो इसमें मेंशन है कि इसमें बच्चे का नाम, उसका gender, date of birth, place of birth, date of registration, registration number, old registration number, name of mother, name of father, present address, permanent address, इस सब की डिटेल दी गई है। तो आ, अभी आपका काम है, आप जल्दी से जैसे ही क्लास ओवर होगी आप अपनी मम्मी से पूछेंगे कि आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट कहाँ है और उसको ध्यान से देखेंगे और उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे और रजिस्ट्रेशन नंबर ये फाइंड आउट करेंगे, आपका प्लेस ऑफ बर्थ भी फाइंड आउट करेंगे। अब हम चलते हैं
अगले अगले कैरेक्टर की तरफ। और ये मुझे लगता है कि अभी तक आपने फैमिली में जो चेंजेस आते हैं किसी नए बच्चे के जन्म के बाद, अब आप दूसरा टॉपिक लेने जा रही हैं जो शुरुआत में आपने बताया था, माइग्रेशन की वजह से।
हाँ जी सर, हम्म,
जी, तो माइग्रेशन मतलब बच्चों आप समझते होंगे कि जब हम किसी एक जगह से दूसरे स्थान पर जाते हैं तब बहुत सारे बदलाव आते हैं और कई बार आपके पापा का ट्रांसफ़र होता है या मम्मा का ट्रांसफ़र होता है एक शहर से दूसरे शहर में, तो माइग्रेशन होता है। और तब आपके फैमिली में थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं, क्योंकि अगर आपकी जॉइंट फैमिली है तो दादा दादी को या चाचा चाची को छोड़कर आपको किसी और शहर जाना पड़ता है, साथ में आपके बहुत सारे दोस्त छूट जाते हैं और नई जगह जाते हैं तो नए दोस्त नए साथी आप बनाते हैं और नया स्कूल आपको मिलता है।
बिल्कुल। तो अब हम मिलते हैं सेरिंग से, सेरिंग की फैमिली से मिलते हैं। अब सेरिंग की फैमिली में क्या चेंज हुआ है ये हम अभी फाइंड आउट करते हैं। सो, इस पिक्चर में आप देख रहे हैं सेरिंग के फादर को एक लेटर मिला है और उस लेटर में उनको पता चला कि उनका प्रमोशन हुआ है। अब प्रमोशन तो बहुत खुशी की बात है। अब प्रमोशन का ये लेटर खुश-खुश होकर के उन्होंने सेकंड पिक्चर में अपने परिवार के साथ ये शेयर किया है। आप ध्यान से देखेंगे वो एक लेटर सबको दिखा रहे हैं और इस पिक्चर में ग्रैंडफादर हैं, ग्रैंडमदर हैं, मदर हैं, सेरिंग हैं और उसके फादर हैं। अब इसमें ग्रैंडफादर और मदर बहुत एक्साइटेड हैं, लेकिन ग्रैंडमदर थोड़ी सी अपसेट दिख रही हैं क्योंकि इस प्रमोशन के थ्रू उनका ट्रांसफ़र हो रहा है। दैट मीन्स सेरिंग की फैमिली को यहाँ से जाना होगा और नए शहर में अपना, अपना ऑफिस फिर से शुरू करना होगा। तो हम देखते हैं थर्ड पिक्चर में सब फैमिली मेंबर्स उनके जाने की तैयारी कर रहे हैं, सब अपना सामान पैक कर रहे हैं और खुशी-खुशी उनको विदा करने जा रहे हैं। और फोर्थ पिक्चर में आप देख रहे हैं कि सेरेंग अपने फादर और मदर के साथ एक्साइटेड होकर के जाने जा रहा है और उनको विदा करने के लिए उनके ग्रैंडफादर और अंकल आए हैं। तो अब बच्चों, क्या आप सोच सकते हैं अगर सेरेंग अपने इस स्थान से दूसरे स्थान जा रहा है तो क्या होगा? क्या उसको दूसरे जगह पर नए स्कूल में एडमिशन लेना होगा या क्या उसके न्यू फ्रेंड्स बनेंगे कि नहीं? तो ये सेरेंग को फेस करना पड़ेगा कि उसके लाइफ में ये चेंज आएगा कि नया स्कूल और नए फ्रेंड्स वो कैसे बनाएगा। So, is there anyone in your class or school who has come to your school from another place? If so, talk to him or her. So, you can ask these questions. Where has she or he come from? What was his or her old school like? What does he or she find different here? Does he or she like the change? So, now we'll come to third family. So, this is the family of Nazli. So, you can see Nazli is here. So, from this picture you just find out there is a more excitement in the family. So, what is going on? Just we are just finding out. In the first picture you can see there is a marriage in this family. So Nazli के फैमिली में शादी हो रही है, तो ये शादी का समारोह है, सब बहुत खुश हैं और जो दुल्हन है जिसको हम ब्राइड कहते हैं उसको देखने के लिए सब एक्साइटेड हैं। और किसकी शादी हो रही है? नजली के एल्डर कज़न ब्रदर की शादी हो रही है। तो सब फैमिली में बहुत एक्साइटेड हैं और खुशी-खुशी इस फैमिली, इस समारोह को बहुत इंजॉय कर रहे हैं, जिसमें नए पकवान, मिठाइयाँ, शरबत, इन सब का आ, प्रयोग हो रहा है और सब इस समारोह में बहुत उत्साह दिखा रहे हैं। So do you think there will be changes in the home from where the new bride has come? What kind of changes? हो सकता है अगर आपके घर में कोई नई, नई सदस्य आ गई हैं, नए सदस्य आ गए हैं, तो आपके डेली रूटीन में भी चेंज होगा। तो ये नजली की भाभी हैं, तो क्या हुआ होगा उस फैमिली में, आइए हम देखते हैं। तो उस फैमिली में सब उनके आसपास हैं, उनसे बात कर रहे हैं और खुश हो रहे हैं। सो, जब आप देखेंगे नजली की फैमिली में ये सब हो रहा है, so you can ask the question to your grandmother कि उनकी शादी कब हुई होगी। क्या उनकी शादी जब वो छोटी थी तब हुई है? अगर हुई है तो क्या वो अपना स्कूल ड्रॉप कर चुकी थी तब उन्होंने शादी की? तो ये बहुत सारे क्वेश्चन आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स, अपने एल्डर जो आपके फैमिली में हैं उनसे पूछ सकते हैं।
और शादी जैसा कि हम सभी जानते हैं, शादी अ, अ, अगर हम क्लास फोर्थ के बच्चों की बात करें मैम, तो काफ़ी समझदार हो चुके होते हैं बच्चे और शादी जैसे घर में जो उत्सव होते हैं उनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण उत्सवों में से एक है।
हाँ जी। बिल्कुल।
अगर बच्चों के चाचा की या बुआ की या फिर बड़ी सिस्टर, कुछ समय बाद बड़ी सिस्टर या बड़े भाई की शादी होती तो बहुत ही आनंद का, बहुत ही जॉयफुल मोमेंट होता है पूरे घर में।
मोमेंट होता है।
और घर ही नहीं बल्कि आसपास के क्षेत्रों में भी, आसपास के घरों में भी माहौल बहुत ही सुंदर होता है, लोग खुशनुमा होता है, लोग गाने गाते हैं और बहुत सारे उत्सव में शामिल होते हैं।
खुशनुमा होता है, ये सर। हम्म हम्म।
तो आपने भी अनुभव किए होंगे तो ज़रूर अपने, जैसा कि मैम ने कहा कि अपने ग्रैंड पेरेंट्स से, अपनी मम्मा से बात कर सकते हैं आप कि उनकी शादी जब हुई थी तो कैसा वातावरण था, कैसा एटमॉस्फेयर था, क्योंकि एज बदलती है, समय बदलता है तो चीज़ें बदलती जाती हैं। पहले शादी की परंपराएँ कुछ और हुआ करती थीं, शादी के दौरान जो इवेंट्स होते थे वो अलग तरह से होते थे और अब अलग तरह से होते हैं। और किसी अगर गांव में हुई है तो गांव में अलग तरह से होती है शादी, शहरों में थोड़ा सा उसका डिफरेंट स्वरूप होता है, तो बहुत ही आनंद का उत्सव होता है। आपने जो ये सर्टिफिकेट का जिक्र किया, बर्थ सर्टिफिकेट का, बर्थ सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट में ऐसी कौन-कौन सी जानकारियाँ बच्चों को जाननी चाहिए जो आप बताना चाहेंगी?
हाँ जी सर, हाँ जी सर। बिल्कुल, बच्चों को जानना चाहिए कि उनका जन्म, उनका डेट ऑफ बर्थ जो डेट है सबसे इम्पोर्टेंट है, किस ईयर को हुआ, कौन सी डे को हुआ, डेट कौन सी है, ये मेंशन होना चाहिए और कहाँ पर हुआ।
हम्म। हम्म।
और साथ ही साथ जब हम
वैसे बच्चों को डेट ऑफ बर्थ तो बहुत अच्छी तरह से याद होगा क्योंकि वो अपना बर्थडे मनाते हैं, तो उनको अपनी डेट का इंतज़ार छः महीने पहले से रहता है कि मेरा बर्थडे आने वाला है।
हाँ जी। बिल्कुल, बिल्कुल सर।
जी।
तो ऐसे ही उनको प्लेस ऑफ बर्थ, कहाँ उनका जन्म हुआ है और रजिस्ट्रेशन नंबर क्या होता है, क्यों जुड़ा होता है, पंजीकरण क्या है, ये उनको समझ में आएगा जब वो पढ़ेंगे।
जन्म हुआ था, जी। हम्म।
तो कैसे हम जैसे जनसंख्या हम कैसे काउंट करते हैं, कैसे इसी पंजीकरण के थ्रू हमें पता चलता है।
हम्म। जी, तो जो हमारे देश में जनसंख्या की बात होती है, लगभग 140 करोड़ देशवासियों की बात होती है। बच्चों आप सुनते होंगे खबरों में अक्सर कहा जाता है, तो ये जो 140 करोड़ की संख्या है उसको पता करने का तरीका क्या है? तो इसका तरीका पहले ये था अब तक कि जनगणना होती थी, हर पाँच वर्ष में एक बार जनगणना होती थी और 2011 में हुई थी, उसके बाद अभी नहीं हुई, दस वर्ष में होती थी और 2021 में होनी थी लेकिन कोविड के कारण नहीं हुई और अब शायद 2025 या 26 में होने वाली है। तो उसमें देश भर में कितने लोग हैं, किस पर, कितने परिवार हैं और कितने, हर एक परिवार में कितने कितने लोग हैं, ये सब जानेंगे। लेकिन जैसा कि मैम ने बताया कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है इसमें बर्थ सर्टिफिकेट में, वो भी एक ज़रिया है सरकार को ये पता करने का कि हमारे देश में जो पॉपुलेशन है, नंबर ऑफ़ पीपल है, नंबर ऑफ़ जो हमारे यहाँ देश में रहने वाले सिटीज़न हैं उनकी संख्या कितनी है, तो वो नंबर सरकार को उसके बारे में जानकारी रहती है। तो मैम आपके बारे में अगर मैं पूछूं कि आप ने अपने परिवार में कैसे कैसे चेंजेस देखे हैं, ख़ासतौर पर अपनी मैरिज के बाद, क्योंकि अगर हम बात लड़कियों की करें, महिलाओं की करें, तो शादी के बाद उन्हें अपने मम्मी पापा को छोड़कर दूसरे घर जाना होता है। तो आपने दो परिवर्तन देखे होंगे और साथ में माइग्रेशन के दौरान भी देखा होगा आपने।
भी देखा। हाँ जी।
तो आप दिल्ली में जहाँ पर आप सर्विस में हैं इस समय बतौर शिक्षिका, वहाँ वहाँ के आसपास ही आप रहने, मूल नेटिव प्लेस आपका वही है या कहीं और से आप माइग्रेट होकर के यहाँ पर ट्रांसफ़र लेकर आई हैं?
अ, अ, सर अ, हमारा माइग्रेशन, हम तो नेटिव प्लेस हमारा झारखंड है और हमारे माता पिता वो बहुत पहले 1972 में वो माइग्रेट होकर के दिल्ली आ गए और यहीं बस गए।
जी। हम्म। जी।
फिर यहीं से हमारा स्कूलिंग सब कुछ यहीं से हुआ है।
तो आपका आपका एक्सपीरियंस जो है वो माइग्रेशन वाला तो नहीं होगा?
नहीं हुआ है।
जी जी।
आ, लेकिन हाँ, जस्ट मैरिज के बाद आ, हमारी फैमिली आ, कैसे हम नए मेंबर्स कैसे हम जुड़े, वो हम आ, बदलाव आता है।
हम्म।
आ, आ, किसी लड़की के घर पर ये बदलाव आता है कि कैसे उसको सबको ध्यान देना है।
हम्म हम्म।
पहले वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं लेते हैं, लेकिन धीरे धीरे उनको समझ में आती है कि कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने हैं, परिवार को कैसे जोड़ के चलना है।
हम्म।
यही हम एक फैमिली में सीखते हैं, परिवार में सीखते हैं कि सबका देखभाल और सबको खुश रखना, ये बहुत बड़ी मदद होती है और ब्लेसिंग होती है परिवार में।
जी। जी। और अ, हमारे देश में जो जो पारंपरिक परिवार की संरचना है, यानी ट्रेडिशनल फैमिली स्ट्रक्चर जो हमारे देश का है, उसमें महिलाओं की भूमिका सिर्फ इसलिए नहीं महत्वपूर्ण है कि वो घर में सबके खाने का ध्यान रखती हैं, सबके अ, सबके रूटीन का ध्यान रखती हैं, बल्कि एक तरह से केंद्र होती हैं पूरे परिवार का। और सब लोग परिवार में बच्चे भी और हस्बैंड अगर कहीं जॉब कर रहे हैं तो साथ ही पूरी फैमिली, जॉइंट फैमिली है या न्यूक्लियर फैमिली है, सबका केंद्र बिंदु होती हैं महिलाएं। तो ये भी बच्चों को एक जानकारी परिवार के तौर पर होनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
जी।
तो जैसे प्यारे बच्चों, आपको हमने बताया कि आप अपनी दादी से पूछ सकते हैं कि उनकी शादी कब हुई थी। अगर उनकी शादी छोटी, जनरली उनकी शादी छोटे एज में ही होती है, तो आपको यहाँ मिलेगा कि so are there any such children in your neighbourhood who had drop out of school? Yes, अगर जिनकी छोटी उम्र में शादी हो गई तो उनको स्कूल जाना ही नहीं पड़ा।
हम्म।
तो क्या हुआ कि आ, ऐसे ही एक सच्ची घटना है सुशीला ऑफ रंगा रेड्डी डिस्ट्रिक्ट जो तेलंगाना में है। तो उनकी भी यही स्टोरी है। वो उनकी छोटी अर्ली एज में शादी हो गई थी और वो पढ़ना चाहती थी, तो वहाँ की पंचायत ने उनकी मदद की और उनको फिर से स्कूल भेजा। तो पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, ऐसी सबको स्कूल जाना है। तो यही आपको स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं, तो आपको ये फाइंड आउट करना है। जैसे do they want to go back to school and what are they doing they doing these days, has anybody in your family got married recently and who are they? So these are the questions you can see.
जी।
So uh, ये एक और प्रोजेक्ट है बेटा, आप uh, तीन uh, बड़े लोगों से बात करेंगे जिसमें अपनी फैमिली के बारे में बताएंगे, uh, अपने फ्रेंड्स की फैमिली और पड़ोसी की फैमिली से। और आपकी एक फैमिली ट्री आप पहले से जानते हैं कैसे बनाना है, क्लास थ्री में भी आपने सीखा है, तो पहले क्या थी, अब कैसी है और आने वाले दिनों में कैसी होगी।
जी।
तो I hope आपको ये सब समझ आ गया होगा।
जी।
Thank you.
तो बहुत अच्छी जानकारी और बहुत रोचक जानकारियाँ या परिवार को समझाने के लिए, परिवार में जो बदलाव होते हैं उसको समझाने के लिए मैम ने बहुत अच्छे ढंग से पढ़ाया। उम्मीद करते हैं कि हमारे छात्रों को ये परिवार का जो कॉन्सेप्ट है, हमारे देश में ट्रेडिशनल सिस्टम है, उसको समझ लिया होगा। उम्मीद करते हैं आपको ये सत्र पसंद आया होगा और मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा हमारी आज की एक्सपर्ट अंजलिना लुगुन मैम का। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे लर्नर से बात करने के लिए, और आप सभी का शुक्रिया जो हमारे साथ लगातार बने रहते हैं शिक्षा, जागरूकता और ज्ञान के तमाम कार्यक्रमों के लिए ई विद्या पर।
धन्यवाद सर।
आपको बता दें कि अब से थोड़ी ही देर बाद यानी तीन बजकर तीस मिनट पर इंग्लिश का सब्जेक्ट रहेगा क्लास फोर्थ के लिए, आपके लिए ही, और इसमें वाटरिंग राइम पर बात होगी। इसके बाद वेबिनार चार बजे होगा जिसमें चैनल नंबर छः से बारह पर ये कार्यक्रम प्रसारित किया जाएगा और टॉपिक है animation as digital resource for training, teaching and learning process. तो इस जानकारी के साथ ही मैं आप सभी से चाहूँगा अनुमति इस सेशन को यहीं समाप्त करने की, लेकिन लगातार आप ई विद्या के साथ बने रहिए। नमस्कार।